Hey guys, good morning and welcome back to another vlog. और यहाँ पे रीवा आ चुकी है क्योंकि रीवा को निकलना है अपने घर। चल रीवा, तू चल ली।
हाँ, बाय बाय।
रीवा जा रहे अपने घर, नया नया फ्रॉक पहन के सुनील ने लाया हुआ। गुड बाय बोलने के लिए आई है दोनों मामियों को।
बाय बाय।
ये दोनों की साड़ी आज सेम ही है, ग्रीन कलर है आज। रीवा को क्यों ग्रीन नहीं पहना है फिर? चला द्या माझ्याकडे रीवाला, धर का तू व्हिडिओ काढ आमची। मामाकडे नाही यायचं, मामा नाही आवडत तिला, समजायला लागल्यावर मामा आवडायला लागले।
हम्म.
दोनच दातेले एका पोरीला.
चिवचिवाडा ले, एक पोलगी गली चालली ले चिवचिवाडा.
बहुत ही कूट है रीवा, कूट है कूट। दूसरे मामा आ गए हैं।
चलो. अहो थांबा थांबा थांबा, निघाली आमची क्लिप निघाली ना, थांबा ना मामा.
अरे छाप निघू ते केस एवढे एवढे एवढे, त्याच्यात तिला क्लिप लावती तुम्ही.
कूटू,
कुटू कुटू.
यह देखो मम्मी का क्या चल रहा है, मूंगफली फोड़ के लाई है, इनको लड्डू बनाने हैं गुड़ और मूंगफली के।
ऐ डोमा.
रेवड़ी,
एवढ्या येते बनवता.
ए मूंगफली में पैर डाल दिए उसने,
एकत्र झालं एकत्र.
सुसु कर देगी मम्मी। ए मम्मी, रिवा सुसु करल।
फिरून इकडं.
रिवा,
डुमा.
रिवा को मजा आ रहा है, उससे उतरना ही नहीं उसे बाहर। मम्मी सुसु करल बर का, सगळे लाडू खारट लागते।
सुसु खारट राहते का?
<laughs> मुझे भी नहीं पता भाई, मैंने थोड़ी
खारट कैसे?
होता है भाई, साल्ट तो होता है ना यूरिन में।
पता नहीं.
रिवा रिवा किससे डरती पता है? लड्डू मुत्ते बाबा से। क्या राज्यला चला जा,
क्लिप लावून घेतली काय?
Bye bye Riva, bye
Hi, good morning.
bye.
May
तो भाई लोगों, मैं रेडी हो चुका हूँ अपना नया वाला टी शर्ट पहन के। मैं अभी जा रहा हूँ येवला क्योंकि हमें कुछ शॉपिंग करवानी है। ये देखो पायल भी जा रही है मेरे साथ, क्योंकि उसका एक रीज़न है। तो सुनील की शादी हुई है इस साल, तो नवरात्रि में है ना, जो सुनील के ससुराल वाले लोग होते हैं, श्रुति के मम्मी पापा, उनकी फैमिली है ना, जो नवरात्रि का फराळ वगैरह होता है ना, उपवास की चीज़ें वो लेके आते हैं बना के। तो फिर वो घर आते हैं, तो फिर ऐसा मिलना जुलना होता रहता है। तो उनके लिए कुछ शॉपिंग करने के लिए जाना है, जैसे कपड़े साड़ी वगैरह लेने के लिए उनको। तो इसके लिए हम दोनों जा रहे हैं, पायल और मैं।
भाई आज तो हमारी क्रेटा घर पे नहीं है, क्रेटा गई है वैष्णवी को छोड़ने के लिए, तो मुझे बाइक लेके जानी पड़ती है। अभी बाइक पे जाना पड़ेगा यार इतने धूप में, हे भगवान। बाइक चलाने में मज़ा ही नहीं आता है भाई मुझे। जब से मैंने गाड़ी ली है ना, मुझे डाउनग्रेड करने का मन ही नहीं करता है। <laughs> मतलब टू व्हीलर पे बैठने का मज़ा ही नहीं आता है मुझे अभी, एक्साइटमेंट ही ख़त्म हो गई मेरी टू व्हीलर चलाने की। लो भाई पहुंच गए हम येवला में, और सबसे पहला काम हम करने वाले हैं यस बैंक में जाके। पायल का KYC बाकी है यार उसके अकाउंट का, पिछली बार आया था तब मुझे पता चला था, अभी KYC करवा लेते हैं। यस बैंक फॉर्म लगाओ। हमारा पोपट हो गया यार, वो बोल रहे हैं OTP का लिंक ही नहीं चल रहा है, वेरीफाई नहीं हो सकता आज KYC। Monday बोला आने के लिए, अभी देखते हैं, आना हुआ तो आएंगे, नहीं तो जाने देते। पर ज़रूरी होता है वो KYC वगैरह करना के लिए। अब आए हम लोग कपड़े खरीदने के लिए, क्योंकि कल श्रुति के भाई लोग भी आने वाले हैं ना पहली बार हमारे घर पे, तो उनके लिए कपड़े खरीदते हैं, पहली बार आने वाले हैं इसलिए। श्रुति को पूछो उनके कपड़ों का नंबर साइज़ क्या है। हाँ मैच हो रहा है इसके ऊपर। ये एक ड्रेस हो गया और ये एक ड्रेस हो गया। कुठे गेलो आपला तो सिलेक्ट केलेला। हाँ वैसे दो ड्रेस हमने फाइनल कर लिए। पायल कैसा वाटता है? अच्छा है।
छान आहे. मीच तर ड्रेस केली.
पैंट देखना, पैंट अगर दूसरा कलर चाहिए तो।
नाही, मॅच होतोय.
हाँ
का पॅन्ट पण सेम घ्यायची, ती पण होईल याच्यावर.
ये पैंट दाखव बरं त्याचं। द्या टाकून।
हाँ.
चलो फाइनल हो गया, दो ड्रेस। 10 मिनट लगे सिर्फ। देखा बॉयज़ का कितना आसान होता है शॉपिंग।
किसको किसको 10 मिनट किसने का उसको?
मुझे तुम्हारा खुद का क्यों नहीं होता है चॉइस फिर?
हाँ.
तुम्हारा खुद का चॉइस क्यों नहीं होता है फिर? खुद के चॉइस करने में 2 दिन लगते हैं।
होता नहीं.
डन, शॉपिंग डन दोस्तों। अभी हम लोग आए हैं साड़ीज खरीदने के लिए। परोसो भैया हमें साड़ियाँ। मुझे चूज़ नहीं होता इसलिए तो मैंने पायल को लाया है, और पायल मुझे ही पूछ रही है कौन सी लो कौन सी लो। तो पिछली बार मैं आया था साड़ीज खरीदने के लिए तो मैंने अकेले नहीं खरीद के गया था भाई 2 मिनट में। अरे पायल के साथ टाइम लगता है। तो दोस्तों अभी हम लोग रुके हैं पानी पूरी खाने के लिए। घर जाने से पहले पानी पूरी खा के जाते हैं, मस्त वाली तगड़ी वाली पानी पूरी भैया बना रहे हैं और हम लोग वेट कर रहे हैं पानी पूरी का। पायल तुम्हें पसंद है पानी पूरी?
इतनी ज्यादा नहीं, पर खा लेती हूँ.
यो पानी पूरी टाइम दोस्तों। चलो भाई पानी पूरी डन, अभी मिलते हैं आपको घर पे। लो भाई फाइनली घर पहुंच चुके हैं। वाह, तो भाई चलो सनसेट होने को आया है, मस्त अभी रिलैक्स करते हैं थोड़ा सा। वाह। और भाई मैं कमेंट पढ़ रहा था हमारे कल वाले वीडियो का, एक बंदे ने लिखा है कि मतलब इतना अजीब सवाल है, बोल रहा है कि मैं सेकेंड ईयर में हूँ, क्या मैं सेकेंड ईयर में गर्लफ्रेंड बना सकता हूँ या फिर जॉब लगने के बाद गर्लफ्रेंड बनाऊँ? क्या सवाल है भाई। <laughs> क्या समझ लिया है तुम लोगों ने मुझे? कोई एडवाइज़र हूँ मैं रिलेशनशिप का गुरु हूँ कोई? भाई <laughs> मुझे तो हंसी आ गई भाई, पहला पहला ये सवाल है। पर अगर सीरियसली पूछो, होता है लड़कों लड़कियों को ये क्वेश्चन होता है जब वो आप कॉलेज में जाते हो, आपकी दोस्ती होती है लोगों से, आपको प्यार होता है, बहुत सारी चीज़ें होती रहती है। तो भाई अगर मैं कहता हूँ कि ये हमारी ज़िंदगी का पार्ट है, जैसे आप कॉलेज में क्यों गए हो, अभी पढ़ाई करने के लिए गए हो, तो जो काम के लिए गए हो उस पर ज़्यादा फोकस करो, बाकी की चीज़ों को सेकेंडरी रखो। कॉलेज में हो और आपको ऐसा सीरियसली लग रहा है कि मैं गर्लफ्रेंड बनाऊँ या फिर बॉयफ्रेंड बनाऊँ, तो भाई एक बात को हमेशा याद रखो, आप कॉलेज क्यों गए हो, कॉलेज का इम्पोर्टेंस क्या है, कॉलेज में आप पढ़ने के लिए गए हो, पढ़ाई सबसे पहले है। अगर जो भी चीज़ आपके रास्ते में डिस्ट्रैक्शन पैदा कर रही है तो वो आपके लिए हानिकारक है। तो ट्राई करो कि कोई भी चीज़ आपके लाइफ में डिस्ट्रैक्शन बन के ना आए, वो आपके जो गोल्स है, आपके जो लक्ष्य है, उसको एक तरीके से सपोर्ट करने वाली चीज़ आए। मान लो आप किसी ऐसे लड़की से प्यार करते हो या लड़के से प्यार करते हो जिसको पढ़ाई से कुछ लेना देना नहीं, उसको कोई ये नहीं है, वो आपको मतलब डिस्ट्रैक्ट कर रहा है आपके लक्ष्य से, तो फिर आपका नुकसान ही होने वाला है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कोई लड़का लड़की आपको ऐसा मिल जाए जो आपको पढ़ने में ज़्यादा इनकरेज करता है, जो आपको मोटिवेट करता है और आपकी पढ़ाई अच्छी हो रही है, आपकी ज़िंदगी अच्छी हो रही है, गो अहेड विथ it. मैं ये तो नहीं कहूँगा कि भाई मतलब गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड दोस्ती यारी लोगों के साथ घुलो मिलो मत, ये मैं नहीं कहूँगा भाई, ये आपका पर्सनल डिसीजन है। और मुझे ऐसा लगता है रिलेशनशिप, जो हमारे रिश्ते होते हैं ना, वो एक इन्वेस्टमेंट की तरह काम करते हैं कि आप उन रिश्तों में अगर इन्वेस्ट करोगे ना तो वो आपको ज़िंदगी भर की खुशियाँ दे सकते हैं। मतलब मान लो कि आप कॉलेज में हो और आपको कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाता है जिसके साथ आपकी बहुत बनती है और वो इतना सपोर्टिव है, अच्छा है, उसमें इतनी सारी अच्छी बेहतर क्वालिटी है, और वो बंदा आपके साथ आके आप कॉलेज में साथ रहते हो, फिर उसके बाद आपकी शादी भी हो जाती है और फिर आपकी ज़िंदगी उस बंदे के साथ सेट हो जाती है। तो सोचो ना, वो एक उस बंदे के साथ जो आपका रिलेशनशिप था वो किस लेवल पे पहुंच गया, कितने ज़्यादा आपकी ज़िंदगी बदल दी उस एक रिश्ते ने। वैसा भी हो सकता है, पर ज़्यादातर केसेस में क्या होता है पता है तुमको, हार्ड रियलिटी, ज़्यादातर केसेस में ये होता है कि वो रिश्ते सिर्फ कॉलेज तक ही सीमित रहते हैं, लोग मस्त टाइम पास करते हैं और फिर वो निकल जाते हैं अपने अपने रास्तों पे, और फिर वो चीज़ें इतना ये नहीं करते। आप फिर उस कॉलेज के टाइम को भी मतलब आप जहाँ पे पढ़ाई अच्छे से हो सकती थी वो आपसे हो नहीं पाती, क्योंकि आप इस सब चीज़ों में टाइम वेस्ट करते रहे। और मैंने ये भी देखा है कि बहुत सारे लोग हैं ना इन चीज़ों में जब पढ़ते हैं, मतलब रिलेशनशिप्स में आ जाते हैं, तो वो अपनी ज़िंदगी का है ना भाई बहुत ज़्यादा नुकसान कर लेते हैं, क्योंकि वो फिर उसी जोन में रहते हैं, वो पढ़ाई पे कभी फोकस ही नहीं कर पाते। और कुछ कुछ लोग तो इतने हद तक भी देखे कि मतलब वो अपनी जान भी दे देते इन सब चीज़ों में, जब उनको लगता है कि वो सामने वाला व्यक्ति उनको छोड़ के जा रहा है या फिर उनका नहीं बनेगा, तो ऐसे भी केसेस मैंने देखे हैं। मतलब तो ये बहुत सीरियस मैटर है, क्योंकि जब आप किसी व्यक्ति के साथ एक होने की कोशिश करते हो या फिर उसके साथ आप रिलेशनशिप में होते हो, तो वो एक काफ़ी इमोशनल चीज़ होती है आपके लिए भी और सामने वाले व्यक्ति के लिए भी। तो उसको आपको हैंडल भी तो करना आना चाहिए ना। तो अगर आप स्ट्रांग बंदे हो, आप आपकी ज़िंदगी को हैंडल कर पाते हो, तो मैं तो कहूँगा भाई फिर तो आप कुछ भी कर सकते हो। पर अगर मेरा प्योर एडवाइस यही रहेगा कि आप पढ़ाई पे फोकस करो और बाकी सारी चीज़ों को सेकेंडरी रखो। एक और पर्सपेक्टिव मैं आप लोगों को देना चाहूँगा। मान लो कि एक लड़का है और एक लड़की है, दोनों कॉलेज में गए। एक लड़की ने कॉलेज में जाने के बाद, लड़कियों का हमारे सोसाइटी में कैसा है कि उन पे इतना प्रेशर नहीं होता है कि लड़की ने मतलब जाना ही है कॉलेज में, अच्छा ही करना है, फिर आगे जाके जॉब भी करनी है और उसने मतलब ज़िंदगी को मतलब एकदम ये करना है। लड़कियों भी इतना प्रेशर नहीं होता है सोसाइटी का कि वो कुछ करे ज़िंदगी में, क्योंकि हमारी सोसाइटी में ऐसा है कि इवेंचुअली लड़की क्या होती है, उसकी शादी हो जाती है एक उम्र के बाद हो जाती है, और शादी होने के बाद उसके लिए लड़का ऐसा देखा जाता है कि जनरली सक्सेसफुल होता है। मतलब मान लो कोई लड़की इंजीनियर है तो चांसेस काफ़ी ज़्यादा है कि वो लड़की किसी इंजीनियर से ही शादी करेगी और या फिर उससे जो बेस्ट वाला बंदा है उसके साथ ही शादी करेगी। ऐसा कभी नहीं होगा कि कोई इंजीनियर बंदी है वो किसी ऐसे व्यक्ति के साथ शादी कर लेगी जो एकदम किसान वगैरह है, या फिर उसके पास ज़्यादा पैसा नहीं है, या फिर वो मतलब फाइनेंशियली अनस्टेबल है, उसके साथ कभी नहीं हो सकता। क्योंकि जनरली लड़कियां ऐसे ही रिश्तों में जाती है या फिर उनको ऐसे ही रिश्ते मिलते हैं जो मतलब उनके स्टेटस से ऊपर हो। तो इन अ वे लड़कियों का ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। और यहाँ पे मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ये जनरल बात है, मैं ऐसा भी कुछ एग्जाम्पल हो सकते हैं कि जहाँ पे लड़कियों ने की है शादी, तो होता है, ऐसा भी होता है, पर परसेंटेज वाइज बोलूँगा 90% तो यही होता है कि लड़कियाँ हायर स्टेटस के साथ चली जाएगी और उनकी ज़िंदगी वो आगे सेट हो जाएगी। मतलब उनकी पढ़ाई चाहे वो इंजीनियरिंग 4 साल में कंप्लीट करे, 10 साल में कंप्लीट करे, उनकी लाइफ सेट रहेगी, क्योंकि उनका अल्टीमेटली कोई ना कोई तो मिल जाएगा लड़का या फिर फैमिली ऐसी वेल सेटल्ड कि उनकी लाइफ की उनको इतनी टेंशन नहीं रहेगी, वो लड़की कल जॉब करे ना करे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पर अब बात आती है वो लड़का जो मतलब कॉलेज में गया है, जिसके ऊपर हज़ारों तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, उस लड़के ने अगर इन चीज़ों में पढ़ के अगर अपना टाइम वेस्ट कर लिया और वो कॉलेज में कुछ अच्छा नहीं कर पाया, तो फिर वो ज़िंदगी में क्या करेगा भाई? उसकी तो अल्टीमेटली लाइफ ही उस चीज़ के ऊपर डिपेंड है, क्योंकि उसको अपने बूढ़े हो रहे माँ बाप की भी ख्याल रखना है, उसको अपने फैमिली को भी सपोर्ट करना है, उसको खुद को भी आगे लेके आना है, उसको खुद को भी अच्छा करना है लाइफ में। तो ये सब चीज़ें एक लड़के के ऊपर ज़्यादा बर्डन होता है। हमारी सोसाइटी में लड़कों को एज अ प्रोवाइडर देखा जाता है, ना कि लड़कियों को। तो ये आपको सोचना होगा कि आपको ये सब चीज़ों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने देना है, तब जाके आप ये कर सकते हो रिलेशनशिप्स वगैरह कॉलेज में। तो यही मैं कहूँगा भाई, अगर मेरा कोई छोटा भाई होता तो मैं तो उसको यही कहता कि भाई सब कुछ कर, पर इतना मत उसमें बह जा कि अपनी जो लक्ष्य है, अपने जो गोल्स है उनको भूल जाओ, ठीक है। अगर आपको जेन्युइनली किसी के साथ आप कनेक्ट कर पा रहे हो, किसी के साथ आप वो रिश्ता शेयर कर पा रहे हो, तो मुझे लगता है वो एक काफ़ी सुंदर चीज़ है। पर ये भी मत करो कि भाई सिर्फ टाइम पास करने के लिए लोगों के भावनाओं के साथ खेलो, और फिर वो तो आजकल बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, तो वो चीज़ों में मत पड़ो यार। मतलब देखो आपके लिए क्या सही है, मैं तो बस बता सकता हूँ आप लोगों को, बाकी डिसीजन आपका है, ठीक है। ऐसे कुछ भी क्वेश्चन मत पूछा करो यार, मैं कोई एडवाइज़र थोड़ी हूँ। एक मिनट मम्मी, एक सब्सक्राइबर पूछ रहा है कॉलेज में सेकंड ईयर में हूँ, गर्लफ्रेंड बनाऊँ या नहीं बनाऊँ?
त्याला म्हण गप शाळा कॉलेज कर म्हण, गर्लफ्रेंड नंतर पाय पैसा कमवायला लागली हो.
<laughs>
आधी कॉलेज कर म्हणा नीट, जॉबला लाग, नंतर गर्लफ्रेंड पाय म्हणा.
It's that time of the year guys, आ गई है मोती साबुन टीवी पे फिर से। दिवाली के 15 दिन पहले ही मोती साबुन के ऐड शुरू हो जाते हैं।
दिवाळी आली.
मिलते हैं दोस्तों आपको अगली ब्लॉग में।
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.